Guys देखिए, विजिबिलिटी के नाम पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट वाइट पट्टी भी नहीं दिख रही है। और मैं आपसे यही कह रहा था कि यार ऐसे में गाइस ड्राइव ना ही करो तो अच्छा है। मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये बात बोलूँगा कि ड्राइव नहीं करनी चाहिए, क्योंकि रिस्क बिल्कुल मत लो ऐसे में। बट मेरी बहुत बड़ी मजबूरी है तो मेरे को जाना पड़ रहा है, ऐसा समझ लो। तो इस केस में भी मैं आपको ये कहूँगा कि यार देखो, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आप एटलीस्ट एक काम कर सकते हो यहाँ पे, इन that case आप यहाँ पे एक ट्रक या बड़ी गाड़ी जिसे हम कह सकते हैं, बस हो गया, ट्रक हो गया, कोई भी अगर आपके आगे से पास होती है तो उसको आगे रहने दो और आप उसको फॉलो करते हुए चलो। क्योंकि देखो गाइज, अगर वो आगे रहेगी तो एटलीस्ट आप आगे से तो सेफ हो, और पीछे आप इतने डिस्टेंस पे चल रहे हो कि वो गाड़ी आपको दिख रही है तो आप ब्रेक ले सकते हो अपने। और लेफ्ट और राइट की आपको टेंशन है नहीं, क्योंकि वो ट्रक या बस जो भी बड़ी गाड़ी है वो एरिया क्लियर करके दे रहा है आपको। अभी जैसे कि एकदम से मेरे सामने ना पेड़ सा आया था, लेकिन वो पेड़ जो था वो बहुत छोटा था, मतलब झाड़ियाँ ही सी थी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अब इतने फॉग में अगर एक बड़ा सा डाला ही होता पेड़ का तो गाइस दिक्कत हो सकती थी ना। मैं वही चीज़ कहना चाह रहा हूँ आपको।
टर्न आएगा अभी।
तो नज़र कुछ भी नहीं आ रहा है। अगर टर्न भी होना है हमें तो वो थोड़ा सा मैप की डायरेक्शन को देखते हुए हम टर्न हो रहे हैं, और रोड पे तो विजिबिलिटी बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट आपको भी कैमरे में भी वाइट पट्टी नज़र नहीं आ रही होगी। ओ my God,
और टर्न
कुछ भी नहीं दिख रहा है यार
टर्न टर्न।
ऊपर से। ओ भाई यार, ये तो बहुत ही ज़्यादा हो गया, नहीं चल पाएंगे यार, मुझे नहीं लगता यार। देखो समझो बात को, समझो, रिस्क लेने से कोई फ़ायदा नहीं है। देख रहे हो, और अभी बहुत लंबा रूट है, थोड़ा बहुत होता तो यार चलो रिस्क भी ले लिया जाए, अभी इतना लंबा रूट है।
कुछ भी नहीं।
हाँ तो गाइस देखो, आप भी देख सकते हो कैमरे में यार कुछ भी नहीं दिख रहा है, और कहीं ऐसा ना हो यार बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाए। तो मुझे नहीं लगता कि यार आगे हम ड्राइव कर पाएंगे इतने फॉग में, तो बिल्कुल नहीं यार। बिल्कुल कुछ तो दिखे यार, एटलीस्ट दो परसेंट ही सही, दो परसेंट तो कुछ विजिबल हो यार। एटलीस्ट वाइट पट्टी दिख रही होती तो उसको फॉलो करके भी हम चल सकते थे, जैसा कि अभी तक चल भी रहे थे ना। कोई वाइट पट्टी है, और सेकंड यार कोई हमारे आगे गाड़ी होती, जैसा कि मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रहा था कि कोई गाड़ी आ जाए, तो कोई गाड़ी आ भी नहीं रही है।
तो मेरे पीछे भले ही दो तीन गाड़ियाँ चल रही हैं जो इनफैक्ट मेरे को ही फॉलो करते हुए चल रही हैं। एक तो हमारी खुद की गाड़ी है और उसके अलावा एक गाड़ी और है जो हमें ही फॉलो करती हुई चल रही है। तो मेरे आगे तो कोई गाड़ी नहीं है गाइस, बिल्कुल विजिबिलिटी ज़ीरो है। बट ठीक है, स्टे ट्यून, मैं ट्राई करता हूँ, कोशिश करता हूँ चलने की जब तक चला जा रहा है। तो गाइस मैं इसी की बात कर रहा था, जैसे ये मेरे सामने अब ट्रक चल रहा है तो आप इसी की कांस्टेंट स्पीड को फॉलो करते हुए चलो, तो क्या है कि लेफ़्ट राइट में आपको कोई दिक्कत नहीं होने देगा, आप इसके पीछे जस्ट रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन मेरे को इससे आगे निकलना पड़ेगा गाइस, कि मैं थोड़ा सा लेट हो रहा हूँ। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर ऐसी सिचुएशन पे गाड़ी चलानी पड़े तो आप ऐसी किसी भी बड़ी गाड़ी को फॉलो करो और उसके पीछे लग जाओ बस, अदरवाइज़ बड़ी दिक्कत हो सकती है। अबे यार शिट,
क्या हुआ?
रेस्टोरेंट रह गया,
हाँ वो मैं खुला हुआ है या नहीं वो देख।
वो रुक भी गए, वो रुक गए के लिए। गाइस देखिए यार, बिल्कुल कुछ भी नहीं दिख रहा है यार इस टाइम ना। एटलीस्ट यार कोई गाड़ी आगे आ जाती तो उसके सहारे से ही चल देते। कुछ भी नहीं दिख रहा है यार, बिल्कुल भी। और आप देख सकते हैं अपने कैमरे में, वीडियो में, ज़ीरो विजिबिलिटी है यार, ज़ीरो एकदम। पर ठीक है यार, चल रहे हैं जब तक चल रहे हैं। तो गाइस बिल्कुल भी कुछ नहीं दिख रहा था यार, तो मेरे को यही समझदारी लगी कि किसी गाड़ी को आगे आने देते हैं और उसको पीछे से फॉलो करते हैं। तो ये एक छोटा हाथी टाइप का लग रहा है, छोटा टेम्पू मेरे आगे जो चल रहा है, और अब मैं इसको ओवरटेक नहीं करने वाला फ़िलहाल तो, बिल्कुल नहीं, जब तक विजिबिलिटी नहीं होती है। फ़िलहाल इसी को फॉलो करते हुए चलते हैं, एटलीस्ट इसके सहारे से गाड़ी चल तो रही है। अदरवाइज़ तो डाउट हो रहा था कि यार पता नहीं गाड़ी जा कहाँ रही है। अरे वो पीछे वाली गाड़ी रुक गई यार हमारे,
फोन आ जाएगा, फोन आ जाएगा।
हैं? नहीं नहीं, कॉल करो अपने से, वीडियो पॉज कर दो, कॉल करो। Hey guys, good morning, welcome back to D K vlogs. तो गाइस रात को जैसा कि आपने देखा था बहुत ज़्यादा फॉग था, ज़ीरो विजिबिलिटी थी, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। तो हमने ये डिसाइड किया कि रुक जाते हैं, उस रुकने में ही भलाई है। तो हम रात को रुक गए थे यहाँ पे।
और अभी सुबह के छः बजकर दस मिनट हुए हैं और हम अब निकल पड़े अपने घर की तरफ को। तो फॉग तो अभी भी आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा हो रहा है रोड पे, बट फ़िलहाल चल रहे हैं और अब धीरे धीरे शायद फॉग कम हो जाएगा और सूरज निकलेगा तो थोड़ी सी विजिबिलिटी भी बढ़ जाएगी। <clears throat> तो फॉग तो बहुत रहा रात में यार, रात में क्या अभी भी बहुत ज़्यादा है गाइस, अभी भी देखो कुछ भी नहीं दिख रहा सामने, बट ठीक है। बाकी स्टे ट्यून, घर पहुंच के आपसे मिलते हैं
और को राइट के बाद अब रुक जा, ऊपर से
गाइस। मम्मी भाई साहब
ऊपर से लेफ्ट लेना।
इनको आने दे पहले यार, बिल्कुल भी कुछ नहीं दिख रहा और अभी गाड़ी बिल्कुल नीचे उतर जाती नाले में।
आ गई वो।
शुक्र है यार बच गए। तो यार सात बजे भी मतलब ज़ीरो विजिबिलिटी है यार। चलो ये अच्छा है कि कम से कम थोड़ा हाईवे पे आ गए हैं, तो पहले से बेटर होगा होप सो। बट दिख तो यहाँ पे भी नहीं रहा है, बात एक ही है, बट एटलीस्ट हाईवे है तो थोड़ा सा रोड सही होगा, यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बाकी गाइस देख सकते हैं आप सुबह के सात बज चुके हैं और ऐसा लग रहा है यार कि पता नहीं रात के तीन बज रहे हो जैसे।
तो गाइस इतनी ज़्यादा फॉग है कि गाड़ी तो चल नहीं पा रही है, लेकिन ये इस आदमी के जलवे कभी ख़त्म नहीं होते। ये और इसकी सिगरेट नॉन स्टॉप। वाह, ये ओहो, फॉग का धुआं कम नहीं और एक इसकी दूसरी फॉग। ये क्या करें। चलिए हम दूसरी गाड़ी का वेट कर रहे हैं। हमारी दूसरी वाली गाड़ी पीछे पेट्रोल पंप पे रुक गई है और तब तक ये फॉग बढ़ा रहे हैं, नेचुरल फॉग और इनकी आर्टिफिशियल फॉग फू करके फूक गई।
गाइस साढ़े सात बज गए हैं यार, गुड मॉर्निंग। लेकिन विजिबिलिटी अभी भी देखिए सामने बिल्कुल कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बस गाड़ी चल रही है अंदाजे से। और आप देख सकते हैं कितना फॉगी हो रखा है सामने यार, कुछ भी विजिबल नहीं हो रहा है और साढ़े सात बज चुके हैं सुबह के। बट ठीक है यार, जैसा चल रहा है चलने दो, ट्राई कर रहे हैं। लेकिन गाइस यहाँ पे बड़ी सेफली ड्राइव करनी चाहिए कि जब तुम्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता ना तो बड़ा रिस्की हो जाता है। बहुत सेफली चलाओ आप। देखिए साइड में बाइक वाला आ रहा है एक, बिल्कुल भी पता नहीं चला, कैमरे में आप दिखाए। तो दोस्तों फाइनली टोल टोल बूथ आ गया है और अभी हमारी डेस्टिनेशन, हमारा घर जो है वो एक सौ इक्यानवे किलोमीटर दूर है और लगभग साढ़े तीन घंटे का समय लगेगा पहुंचने में। तो साढ़े दस बज जाएंगे पहुंचने में। अभी इस टोल को क्रॉस करते हैं। क्या है,
चलो बैक लो, स्टॉप है।
टोल क्रॉस कर लिया है गाइस। अब ये शायद ये मेरठ वाला हाईवे I guess चल रहा है, बट समस्या एक ही है विजिबिलिटी की, कुछ भी रोड पे दिख नहीं रहा है। ओफो, ये रॉन्ग साइड क्यों आ रहे हैं ये लोग, वैसे कुछ नहीं दिख रहा है यार। तो गाइस लव हमापुर रामपुर है यहाँ पे। तो अब ठीक है, मतलब एटलीस्ट हो रहा है रोड पे, पहले तो कुछ भी ठीक है। और पौने आठ बजे को सुबह के, बट पहले से ज़्यादा विजिबल सब कुछ दिख रहा है अब एटलीस्ट करते हैं। बहुत दिख बहुत दिख बाकी क्रॉस करके फिर ज़्यादा दूर रह नहीं जाएगा, तो पहुंच ही जाएंगे लगभग घंटे के आसपास में। गुड मॉर्निंग गाइस, बस पहुंचने वाले हैं यार। अभी भी दो घंटे का समय दिखा रहा है, लेकिन एक सौ अट्ठारह किलोमीटर दूर है अभी घर से। लेकिन अब फॉग वगैरह कुछ भी नहीं है, कोहरा नहीं है, तो अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी पहुंच जाएंगे।
अरे रुक जाओ।
तो ये टोल क्रॉस करते हैं और अब तो रूट भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, मतलब फॉग तो है बट रोड पे विजिबिलिटी अच्छी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ठीक है, बाकी अब ऑलमोस्ट इस सीरीज़ का एंड करने का समय हो गया है। तो गाइज़ आपको ये सीरीज़ कैसी लगी? होप सो अच्छी ही लगी होगी, तो कमेंट करके बताना। और नेक्स्ट सीरीज़ जल्दी आएगी। और जब तक के लिए बाय बाय, शब्बा खैर, जय हिंद, और मिलते हैं आप लोगों से अगली सीरीज़ में बहुत ही जल्दी।